नमस्कार and welcome you all to studyIQ। मैं हूं prashant dhawan। Now recently इस टॉपिक को लेकर बहुत सारे लोगों ने अनाप शनाप वीडियो बनाकर पोस्ट कर दी है, मिस इन्फॉर्मेशन फैला दी है, फेक न्यूज़ फैला दी है। तो मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था कि सही न्यूज़ आप तक पहुंचाऊं। और अभी रिसेंटली देखो क्या हुआ, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है भारत का Tejas fighter jet. It's absolutely beautiful. Now Tejas fighter jet काफ़ी ब्यूटीफुल है, बट प्रॉब्लम ये है कि जो इंजन यहाँ पर हम यूज़ करते हैं ये मेड इन इंडिया नहीं है। तो इंजन के मामले में, और जैसे आप लोग जानते हैं फाइटर जेट की आत्मा होती है इंजन, अगर आपके पास एक पावरफुल इंजन है नहीं तो एक पावरफुल फाइटर जेट भी आप नहीं बना पाओगे। अब प्रॉब्लम देखो हमारे साथ यही हुई कि हमारे पास एक powerful made in India engine था नहीं, तो हमने usa की कंपनी जीई के साथ करार किया और जीई का जो एफ फोर जीरो फोर इंजन है ये हम यूज करते हैं अपने tejas fighter jet में। और मुझे पता है कि जब इसके बारे में आपने पहली बार जाना होगा ना, आपको अंदर से फीलिंग आई होगी कि कभी ना कभी प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि बेसिकली जब अगर हमको भारत में बहुत ही ह्यूज स्केल पर tejas fighter jet की प्रोडक्शन करनी है तो उसमें हमेशा यूएस पर डिपेंडेंस बनी रहेगी, usa से इंजन आएंगे तभी हम इंडिया में तेजस को प्रोड्यूस कर पाएंगे। और आज के समय प्रॉब्लम इंडिया यही फेस कर रहा है, usa से जो इंजन की सप्लाईज आनी थी 2023 में, 2024 हो गया, अभी तक आई नहीं है और अब लग रहा है कि 2025 तक आएगी। नाउ ये एक इशू है, pm modi और राजनाथ सिंह जी दोनों ये इशू रेज कर चुके हैं विद यूएस। नाउ इसी बीच क्या होता है कि भारत में कई न्यूज़ आउटलेट और कई जो वीडियो बनाने वाले हैं जो प्रॉपरली चेक करते नहीं है कि सोर्स क्या है, कहाँ से है, उन्होंने ये बात पब्लिश करनी स्टार्ट कर दी कि इंडिया ने पेनल्टी लगा दी है यूएस कंपनी जीई पर, क्योंकि जो ये जेट इंजन्स हैं इनमें डिले हुआ है। और ये फेक न्यूज़, ऐसा कुछ नहीं हुआ। और आप इमेजिन करके देखो, कई स्टूडेंट्स, कई एस्पिरेंट्स, कई जो डिफेंस एंथुजियास्ट हैं, ऐसी वीडियोस देखकर मान के बैठ जाते हैं कि हाँ ठीक है, इंडिया ने पेनल्टी लगा दी usa पर, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। भारत सरकार को कैटेगोरिकली बोलना पड़ा कि देखिए हमने कोई भी ऐसी पेनल्टी यूएस कंपनी जीई पर नहीं लगाई है। इधर आप देख पाओगे आर्टिकल, प्रॉपरली भारत सरकार को यह बोलना पड़ा no proposal under consideration, penalty छोड़िए, इस पर कोई प्रपोजल भी नहीं है कि अंदर बातचीत चल रही हो कि पेनल्टी अभी नहीं लगाई बाद में लगाएंगे, क्योंकि again it doesn't make sense. आप एक कंपनी पर डिपेंडेंट है, जनरल इलेक्ट्रिक्स यूएस की कंपनी है, वहीं से ये इंजन आ रहे हैं। मैं आपको नंबर्स बताऊंगा अभी कि हम लोग कितना पीछे चल रहे हैं, आप लोग खुद ही फील करोगे काश हमारा खुद का मेड इन इंडिया एक इंजन होता तो अभी ये प्रॉब्लम ना आती। क्योंकि आप खुद सोच कर देखिए, अगर हम थोड़े डिले की वजह से जीई पर पेनल्टी लगा देते हैं ना, तो इससे कंपनी के साथ रिलेशंस हमारे बहुत ज़्यादा खराब हो जाएंगे।
ना ये जो डेटा आपके सामने बहुत इंपॉर्टेंट है। tejas fighter jet को बनाता कौन है, प्रोड्यूस कौन करता है? HAL, इसलिए हम इसको हाल तेजस कहते हैं। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ये इंजन लेता है यूएस कंपनी GE से और उसके बाद तेजस के बाकी कंपोनेंट्स को जोड़कर tejas fighter jet बनाया जाता है। अब देखिए प्रॉब्लम यह है कि 2024-25 में अभी तक ना HAL सिर्फ दो तेजस फाइटर जेट्स डिलीवर कर पाया है भारतीय एयरफोर्स को। नीड कितनी थी, आवश्यकता थी 16 की, as promise to the IAF। HAL ने प्रॉमिस किया था IAF को कि जैसे जैसे इंजन आते हैं हम आपको ये फाइटर जेट देते रहेंगे। अब आप सोच कर देखिए, जहां पर इंडियन एयरफोर्स मान के बैठी थी कि अब तक तो 16 फाइटर जेट आ जाते, सिर्फ दो आए हैं। ये प्रॉब्लम चाइना को नहीं है। चाइना के जो फाइटर जेट्स हैं उनके पास वो लोग चाइनीज इंजन यूज कर रहे हैं, वहां पर कभी भी डिले का इशू आता नहीं है और कई सालों की डिले आप इमेजिन कर सकते हैं। अभी रिसेंटली इंडिया चाइना बॉर्डर को लेकर काफ़ी प्रोग्रेसिव स्टेप्स लिए गए हैं, दोनों कंट्रीज के जो लीडर्स हैं हाथ मिला रहे थे, काफ़ी जगह डिसएंगेजमेंट भी हुई है। ये पॉजिटिव साइन है। अगर ये सब ना हुआ होता, मान लीजिए न्यूज़ आ जाती कि चाइना के फाइटर जेट्स तो ना अब इंडिया का एयर स्पेस वायलेट कर रहे हैं, उस केस में कितनी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन होती कि हम लोग tejas fighter jet को बनाना चाहते हैं, HAL तैयार है, हमारे वर्कर्स तैयार हैं, इंजीनियर्स तैयार हैं, बट यूएस की तरफ से अभी तक जो ये इंजन है ये अभी तक इंडिया पहुंचा नहीं है। अब यहाँ पे आपका एक सवाल आएगा कि इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, क्या हम टेक्नोलॉजी परचेज नहीं कर सकते? देखिए यूएस सारी टेक्नोलॉजी तो नहीं बेचेगा, क्योंकि फाइटर जेट इंजन को डेवलप करने में ही मैं आपको बता दूं 25-30 साल लग जाते हैं। usa ने भी, ये मैं आपको बता दूं, यूएस गवर्नमेंट काफ़ी बार जो रिसर्च होती है इनकी प्राइवेट कंपनीज की ये फंड करती है और बहुत ही एक लंबा प्रोसेस होता है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, तब जाकर एक फाइटर जेट इंजन तैयार होता है। तो usa देखिए 100% ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं कर पाएगा। बहुत लंबे समय से मैं सुनता आ रहा हूँ 2023 से कि जीई और HAL के बीच में एक डील ये होगी जहां पर 80% ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी इंडिया को हो जाएगा, जिसमें होगा क्या, जो मेजर पोर्शन है इन इंजन्स का ये इंडिया इंडिया में मैन्युफैक्चर कर लेगा। कुछ जो पार्ट्स हैं जो यूएस मानता है कि बस यही लोग बनाएंगे क्योंकि यही की है, ये अगर इंडिया को दे दिया तो इंडिया तो कल को अनलिमिटेड फाइटर जेट बना लेगा, इंडिया कंट्रोल से बाहर चला जाएगा। इंडिया अगर मान लीजिए बहुत बड़ी एयरफोर्स अगर बना ले तो हम क्या करेंगे, वो यूएस की कैलकुलेशन में उस वक्त होगा नहीं। तो अनफॉर्चुनेटली देखिए अभी बात तो चल रही है, पर जो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी की डील होगी उसमें 80% टेक भारत को मिलेगी। अगेन देखिए एक बार को आप ये भी कह सकते हैं कुछ ना होने से बेहतर है। बिल्कुल मैं यहाँ पर कहूँगा कि कुछ ना होने से ये लाखों दर्जे बेहतर है। अनफॉर्चुनेट है कि हमको ये सब ऐसी डील्स करनी पड़ रही है, डिले फेस करना पड़ रहा है। नीड देखिए आज के समय यही है कि 100% टेक्नोलॉजी एक फाइटर जेट इंजन की भारत को मिले।
और इस प्रॉब्लम का एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन हो सकता है फ्रांस। देखिए, फ्रांस और यूएस के बीच में आज के समय एक कंपटीशन चल रहा है कि भारत की डिफेंस मार्केट में ज़्यादा बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स कौन लेगा। जीई जो बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स ऑलरेडी ले चुका है tejas fighter jet से रिलेटेड, ये देखकर फ्रांस की कंपनी साफरान ये मान रही है कि ये भी अगर इंडिया को एक ज़्यादा अच्छा ऑफर दे तो India billions of dollars pay कर सकता है फ्रांस को। तो अभी रिसेंटली हमने देखा कि जनवरी 2024 में जो भारत के ऑनवॉय हैं टू फ्रांस, इन्होंने ये स्टेटमेंट दी कि एक जेट इंजन डील फ्रांस के साथ ये 100% एक्सेस दे सकती है टेक्नोलॉजी का टू इंडिया, और ये इंडिया चाहेगा। अभी ये तेजस के लिए तो मोस्ट प्रॉब्ली नहीं हो पाएगा, बट जो हमारा AMCA प्रोजेक्ट है, फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट जो हमारा प्रोजेक्ट है, जिसमें हम एडवांस मीडियम कॉम्बैट aircraft बनाएंगे, जिसका भी के लिए नाम हमने दिया नहीं है, जैसे तेजस नाम हमने दिया है एक aircraft को, इसको एक प्रॉपर नाम नहीं दिया गया, बट यहाँ पे बताया जा रहा है कि साफरान डीआरडीओ के बीच में एक हिस्टोरिक डील हो सकती है। और इससे देखिए भारत की जो डिपेंडेंस है usa पर, ये काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। मैं अगेन ये नहीं कहूँगा कि जो जीई है कंप्लीटली साफरान इसको रिप्लेस कर देगा, बट ये एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल सेट करेगा कि इंडिया बिल्कुल फाइटर जेट्स इंडिया में प्रोड्यूस कर सकता है इंडियन मेड इंजन्स के साथ, क्योंकि 100% टेक्नोलॉजी जो है इसको बनाने की ये भारत के पास होगी, हमें डिले फेस नहीं करने होंगे। और फाइनली यहाँ पे मैं आप लोगों से एक सवाल पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि वो कौन सा फुटबॉल प्लेयर है जिसे फुटबॉल का सबसे बड़ा इंडिविजुअल अवार्ड बैलन डॉर, ये देखिए एक फुटबॉल प्लेयर की लाइफ में सबसे बड़ा अवार्ड होता है बैलन डॉर अवार्ड 2024 का, जो मेल बैलन डॉर है ये किस फुटबॉल प्लेयर को दिया गया है? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, मेसी, रोनाल्डो, रॉड्री या फिर आईशो स्पीड। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग देंगे सही आंसर उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही आंसर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खबर, studyiq की दिवाली सेल एक्टिवेट हो चुकी है। दिवाली तक ये सेल चलेगी थ्रू आउट studyiq. पूरी जो studyiq के सारे कोर्सेज हैं सब पर हैवी डिस्काउंट एक्टिवेट हो चुका है। आपको करना क्या है, सिंपली इस वीडियो की कमेंट सेक्शन में जाइए, पिन कमेंट में यहाँ पे आपको मिलेगा link UPSC live foundation batch. Now यहाँ पे जो 2025 का बैच है इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं studyiq का फ्लैगशिप 24 महीने की वैलिडिटी वाला कोर्स। जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, don't even think about paying this price, ये प्राइस कभी भी पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पे 4 ऑफर्स अवेलेबल है, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे कोड आपसे मांगेंगे, कोड यहाँ पर डालिए PD10 और आप देखोगे सबसे लोएस्ट रेट्स पर 18,999 में आप ये कोर्स कर सकते हैं परचेज। याद रखिएगा ये 24 महीने की वैलिडिटी का P2I foundation course है, जहां पे प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों पार्ट आपके कवर होते हैं। आपका प्रीलिम्स क्लियर होते ही आपको ऑप्शन दी जाएगी कि आप मेंस और इंटरव्यू की तैयारी के लिए दिल्ली आ सकते हैं पढ़ने के लिए, आपकी मर्जी है, आप चाहते हैं अपनी होम स्टेट में ही रहे, that is your choice as well. But हमारी तरफ से आपको एक ऑप्शन दी जाएगी कि आइए दिल्ली, studyiq के साथ पढ़ाई करिए, studyiq खर्चा उठाएगा आपके रहने का, खाने पीने का, और हम इंश्योर करेंगे मिलकर कि आप मेंस और इंटरव्यू भी क्लियर करें। तो बहुत ही लिमिटेड समय के लिए आपको बहुत ज़्यादा कम प्राइस पर दिवाली ऑफर के अंडर ये कोर्स मिल रहा है, StudyIQ's flagship 2025 P2I foundation fast track batch. So use करिए code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and I always say may the gods watch over you.